किसी के लिए वफादारी दिखानी हो तो हमारे देश में नमक की बात की जाती है, नमक की दुहाई दी जाती है हुसेन एक बड़ा ही फीमूस डायलॉग भी तो है, सरदार मैंने आपका नमक खाया है और अब ये बात तो फिल्मी है, लेकिन रियल लाइफ में भी सहत के साथ अगर वफादारी दिखाना चाहते हैं आप क्योंकि बहुत देर होने के बादी होश आता है, यहां भी नमक के इस्तमाल को जानना बहुत जरूरी ही क्योंकि ज्यादा नमक आपको बिमार बना सकता है क्योंकि आगे का डायलॉग यही है, अब बोली खा अब तक आपने ये सुना होगा कि ज्यादा नमक खाने से हाइपर टेंशन की परेशानी बढ़ती है लेकिन स्टडी अब ये भी कह रही है कि नमक के ज्यादा इस्तमाल से शरीर के नसे कमजोर होती है गलत खान पान से नसों की बीमारी बहुत तेजी से बढ़ती है दरसल नसों का काम पूरे शरीर में खून की सपलाई है और इसके लिए शरीर के अलग अलग अंगों से होकर नसे गुजरती है और किसी भी वजह से शरीर के जिस पार्ट की नसे कमजोर हो जाती है या कोई किसे तरना की खराबी आ जाती है तब शरीर के उस हिस्से पर असर पहुने लगता है और उस पार्ट से जुड़ी परिशानी फिर शुरू होती है तो कई बार जब कोई अंग कमजोर होता है तो भी इसका असर उस हिसे की नसों पर पड़ता है और उसे जुड़ी हुई परिशानिया व्यक्ति महसूस करता है और नसों की ये परिशानी कई बार थोड़े वक्त के लिए होती है तो कई बार ये दिक्कत लंबी खिच जाती है वैसे अच्छी बात तो ये है कि छोटी छोटी लक्षनों को समझ कर बहुत शुरुवाती सुमे में नसों की कमसोरी और उससे हो रही परिशानियों का पता लगाया चासकता है जैसे किसी खास हिसे में अगर दर्द महसूस हो रहा है सूजन आ गई है चोटी चोटी बातें आप भूल रहे हैं चक्कर आ रहा है आँखे कमजोर होने लगी है या पिर जो अलग लग चीजों को सिंस करने की ताकत है महसूस करने की ताकत है वो कम हो रही है मसल्स में आप क अब कपाहट महसूस कर रहे हैं तो ये सारी बातें आपको सावधान हो जाना चाहिए अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो ये तमाम लक्षन है और अगर ऐसा कुछ है तो आप अलर्ट हो जाएए नहीं तो नसों से जुड़ी हुई गंभीर बीमारियां शरीर में दस्तक दे सकते है मसलन साइटिका, बिल्स पैल्सी, वेरिकोस वेंज, निरो डीजिनरेटिव डिजीज और मल्टिपर स्क्लेरोसिस ऐसी ही बीमारी है जो नसों के कमजोरी के कारण होती है या फिर खराबी की वज़े से होती है हलकि इन सबका योग और आईरवेद में पक्का इलाज है और आज योग गुरू से वो तमाम उपाय हम जानेंगे जिससे नसे हिल्दी और मजबूत रहेंगी स्वामी जी बहुत स्वागत थे आपका स्वामी जी प्रणाम अब तक आप हमें दिख नहीं रहे बहुत बहुत प्रणाम बहुत बहुत प्रणाम और आज हमारे साथ यहां पर जो भाई भेन है कैमरा वाला तो हमारा है नहीं वो तो खो गया कहीं तो इधर खड़ी हो जड़ा आज वो हवन में खो गया हवन कुंट की तफ्वीरे दिख रही है अब आपके भी दर्शन हो तो देखो यह देखो क्या नाम है टेरा दर्श कांग दर्द था स्वामी जी मुझे ऑगी दो हजार अठारा में एम्स डिटेक्ट हुआ था जी एम्स डिटेक्ट हुआ और उस से में डिप्रेशन में आ गई बहुत रध बिप्रेशन में वेट था 64 उससे हो गई 78 और अब यहां आके 4-3 किलो कम हुआ है एमेस को मैंने रोक दिया एमेस के उपर तो बांध लगा दिया उसको रिवर्स कर दिया फाइब्रोमाइल जिया था पूरी नसनाडिया सारे शरीर में पेन करती थी उनको ठीक कर लिया और चल नहीं सकती थी जब यहां आई थी तो पकड़ पकड़ के चलती थी अब चलती हूं घोड़के दिखाई दूए गरणामत ये लो अर्याय कहा डर्द था मेरा दर्द नहीं था मेरी ना के गंध नहीं आती थी आज 30 साल से ठीटर जन रहा गंध नहीं आती थी वो मैंने मैंजानतां डॉक्र शरीन को दिखाया है उसने बोल कि डॉक्टर साब मेरी ऑप्रेशन करके गंध लादो बोले कि कुछ भी करा लो ऑप्रेशन करो गंध नहीं आएगी बैदे अनलों बिलों किया और मेरी गंध पचास से असी परसेंट तक आगई इसकी इसके नाड़ी खुल गई यहां के नस खुल गई और तेरे कहा दर्द थ हो यमना नगर हर्याना से क्या नाम है गीता यह सारे बैठेनम आता हैं ज्यादा तर दर्द इनी को रहते हैं सारी कि सारी अपने लिए तालीब जालो सारी ठीक हो गई अब हमने यह जो लीज थेरापी सिंगी थेरापी सिरोधारा अक्षी तरपन करण पून नस्य रतमोक्षण यह सारे जो प्रकल्प हैं कि सारी प्रक्रियाएं अंदर के दर्दू को दूर करने का भी एक प्रकल्प है एक क्रम है हमारी उर्जा बाधी तो होती है वही पेन हो जाता है अब इन एलो पेती मालों को तो कोई समझा नहीं सकता कि यह तो प्रेन किलर देते हैं सिराट देते हैं बाईलोजिकल देते हैं बहुत खतरनाथ हैं और हम अनुलूम लूम कराते हैं हम सूर्य मुश्कार कराते हैं आज चार तरफ मेग हैं सुबह से इबादल गजरे हैं विजरी चबा कर रही है प्रकर्टी के अलग अलग रंग रूप दिख रहे हैं यहां पर लंबे लंबे श्वासों के साथ अब यह सूर्य नमस्कार कबाल भातियो रनुलूम बिलूम मैं तु कहता हूँ को जी पांच आसन पांच प्रणायम कर ले और जिलको नर्व पेन रहता है वो कम से कम पांच सीजों का जूस पी लिए एनुवेरा गिलोई और पारिजात निर्गुंडी मोरिंगा अच्छा स्वामी जी पार्ट को और अलग-अलग और्गन को हल्दी रखने को पाए बताते हैं एक दिन पूरा डेडिकेटेट प्रोग्राम जो है आप नसों पर करिए क्यों नसों से जुड़ी बहुत सारी परिशानी लोगों को होती है और नसे ही है जो पूरे बाड़ी में बलड को अगर रखना है तो उसके लिए योगा भ्यास के साथ-साथ और क्या-क्या करना है तो एक तो योगा Wrap मेना सबसे सरों रुपाइए हैं खड़े हो करके भह करके अब पार्क में भूंदे लोग बेंड़ी कर सकते हैं इसे खड़े हो करके अथवा ऐसे बैठ करके ये कर सकते और ये मिनाक्षी जी के लिए तो पहुत ही अच्छा है सूक्षम रायां ज़िपी वो त्रिकोणासन, कोणासन, साडासन, सुर्ण मसकार तक भी कर लेती है और छे मेने तक तो मिनाक्षी जी ने पता नहीं लगने दिया लेकिन आप साथवे मेने में पता लग रहा है उसका लाइव एग्जामपल है मिनाक्षी जी तो माताएं बहने मैंने हाद दिन कुछ न कुछ कुछ कहा है इन्फाटी लीडी किरे शिवलिंग की पूत्रे चीवक ले लो महिराओं को जिरको गर्वती महिराओं को कुछ जोरी है शतावर का प्रियोग कर लो और दूद में ब नहीं तो सिंपल सी है जो ब्राम्मी है संक्पुस्पी है अशुगंदा है शतावर है इन थोड़े ड्राइब फूट्स हैं अंकुरीत हैं शाक सब्जियां हैं फला इनका सेवन करें जे लिए सूक्षम्यायम जिनको दर्दे जादा हैं करो भेनो सब करो एक-एक अभ्यास क वो दस-दस बार से शुरू करके सो-सो बार करने से अब जो जादा व्यायम नहीं करता पाते सूरी नमस्कार दंड बैठक अलग-अलग प्रकार के जो व्यायाम है खेल गूद है अलग-अलग प्रकार के आसन हैं यह सब नहीं कर पाते वो मात्रिय सूक्षम व्यायम कर ले